आज मैं आपके लाई हूँ till chikki की रेसिपी, जो फटाफट बन भी जाती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। और एकदम आसान तरीके से बनाएंगे, दो चीज़ों से हम इस चिक्की को बना के तैयार करेंगे। देखिए कितनी खस्ता चिक्की है हमारी। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल सफ़ेद तिल लिया है, जिसको सेसमे सीड्स बोलते हैं, और इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम इसको रोस्ट करते हैं। एक कढ़ाई ले लिया मैंने इसको, इसमें हम डाल देंगे, simple इसी को डालना है और कुछ भी नहीं डालना है। और एकदम स्लो आंच पर इसको रोस्ट करना है। मीडियम या हाई फ्लेम पर इसको रोस्ट नहीं करना है, वरना ये कड़वी हो जाएगी। और दो तीन मिनट से ज़्यादा इसको रोस्ट नहीं करेंगे। देखिए हमारी रोस्ट हो चुकी है। अब हम इसको एक प्लेट में डालकर डाल देंगे, ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। और मैंने उसी कढ़ाई को लिया है, जितनी आपने तिल ली है उतनी ही आप चीनी लीजिए और इसमें दो चम्मच पानी डाल देंगे। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये काम भी आपको लो फ्लेम पर ही करना है, मीडियम या हाई फ्लेम पर नहीं करना है, वरना ही हमारी जो शुगर सिरप कड़वी हो जाएगी और चिक्की का टेस्ट पूरा ख़राब हो जाएगा। अब हम एक तरफ प्लेट को ग्रीस कर देंगे। हमारी चीनी मेल्ट हो रही है, प्लेट ग्रीस हो चुकी है और देखिए हमारी चीनी भी मेल्ट हो चुकी है। अब इसको एकदम स्लो आंच पर पकने देंगे। तक हमें जैसी कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए उस टाइप की, तब तक हम इसको पकाएंगे। अब हम इसमें एक चम्मच घी डाल देंगे, जिससे हमारी चिक्की में अच्छी सी शाइनिंग आए। खाने में और देखने में दोनों में ही बहुत अच्छी स्वाद बढ़ जाएगा इससे। इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें आधा नींबू डाल देंगे, जिससे हमारी चीनी क्रिस्टलाइज नहीं होगी। आपको पता है सुबह खाली पेट अगर तिल खाते हैं तो उससे हड्डियाँ मजबूत होती हैं, आर्थराइटिस की जो समस्या होती है उसमें भी काफ़ी आराम मिलता है। अब हम इसमें इलायची डाल देंगे, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे हमारी शुगर सिरप अच्छे से तैयार हो जाए। तो स्लो आंच पर ही हमें सारा काम करना है। और इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारी तैयार हुई है कि नहीं। ये कड़क नहीं है, मतलब इसको और पकाएंगे, कड़क हो जाती है तो मतलब हमारी परफेक्ट है। देखिए अभी कड़क नहीं बनी है, पक रही है, मतलब इसको दो तीन मिनट के लिए और पकाना है। और स्लो आंच पर ही पकाना है आपको इसको। इसमें अच्छे से बुलबुले नहीं आने लगते तब तक हमें इसको अच्छे से पकाना है। देखिए अब इसमें अच्छे से बुलबुले उठने लगे हैं, तो इसको एक बार चेक और कर लेते हैं तैयार है कि नहीं। पानी में डालेंगे कटोरी में, ठंडा होने पर देख लेंगे कड़क हुआ है कि नहीं। देखिए कड़क हो गई है, मतलब ये परफेक्ट बन के तैयार है। तो हम इससे ज़्यादा इसको नहीं पकाएंगे, हम गैस बंद कर देंगे। को अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे। हमने तिल को बाहर साइड में ठंडा होने के लिए रखा था, उसको इसमें मिक्स कर देंगे। और हम इसको गैस को बंद करके ही सारे काम करना है, वरना चीनी हमारी कड़क हो जाएगी चाशनी, तो और चिक्की हमारी फिर खाने में अच्छी नहीं लगेंगी। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए।
हो चुकी है। अब हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, जिसमें, जिसको हमने घी से पहले ही ग्रीस करके रख दिया है, उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे, क्योंकि ये फटाफट सेट हो जाती है। सेट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाती है ये। इसको फटाफट से हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो तिल सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि तिल हाई कोलेस्ट्रॉल को भी मेंटेन करने में बहुत मदद करती है। इसमें एंटी एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी मौजूद होती हैं। ये हाई ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करती है। तो निशान लगा देंगे जिससे हमारी चिक्की आसानी से कट के तैयार हो जाए। तो आधे घंटे के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। आधे घंटे में ही अच्छे से सेट हो जाती है, इससे ज़्यादा इसको टाइम नहीं लगता है। आधे घंटे में परफेक्ट सेट हो जाएगी। चिक्की सेट हो चुकी है, अब हम इसको निकाल लेंगे। इतनी आसानी से निकल गई, कितनी बढ़िया दिख रही है और एकदम शाइनिंग मार रही है हमारी चिक्की। अब हम इसको टुकड़ों में तोड़ लेते हैं। उसे ही तोड़िए तभी अच्छे से टूटेगी, वरना ये शेप इसके अच्छे से परफेक्ट शेप नहीं आएंगे। और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट अच्छी बनी है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा चिक्की को घर पर ही। और सिर्फ दो चीज़ों से बन के हमारी चिक्की तैयार हुई है, इसमें कुछ भी सामान नहीं लगा है। हमारी कितनी बढ़िया चिक्की बन के तैयार हुई हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपको कौन सी रेसिपी देखनी है मुझे कमेंट में ये भी ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए वो रेसिपी ला सकूँ। ये हमारी तिल चिक्की बन के तैयार हो चुकी हैं, बढ़िया बढ़िया दिख रही हैं। देखिए तोड़ के भी दिखा रही हूँ, खस्ता बन के तैयार हुई हैं। ट्राई कीजिएगा।